नमस्कार हिंदुस्तान, मैं Chetan Kumar Verma, international biz consultant, Exim business advisor YouTube channel पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एक बार मैं चाहता हूं कि आप लोग मुझे कंफर्म कर दें कि आप लोगों को मेरी वॉइस क्लियर आ रही है, क्योंकि लास्ट टाइम एक दो वीडियोस में ऐसा हुआ था जहां पे वॉइस क्लियर नहीं हो पा रही थी। तो अगर आपको वॉइस क्लियर आ रही है प्लीज एक मैसेज छोड़ दीजिए ताकि हम लोग आगे प्रोसीड करें चीज़ों को। दोस्तों, Moringa, drumstick, सहजन, महाराष्ट्र में इसे सेवगा कहा जाता है, राजस्थान में इसे सेवगन फली कहा जाता है। आज हम जिस प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं, इसके पहले भी India के ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट्स की हम लोग बात कर चुके हैं, डिस्कस कर चुके हैं, मैं आप लोगों को लाइव दिखा चुका हूं और आज भी मैं आपको नौ सौ रुपए केजी आपकी drumstick Moringa बिक सकती है, ये आपको लाइव दिखाने वाला हूं। बिक रही है, बिक नहीं सकती, बिक रही है। और आज इस लाइव का उद्देश्य भी मेरा यही है कि आप लोग ये जो प्राइजिंग जो आप लोगों को दिखती है उसके लिए एक प्रयास आप लोगों को करना चाहिए। ये यूरोपियन मार्केट के लिए मैं आपको बता रहा हूं। यूरोपियन मार्केट में drumstick हो, सहजन हो, सेवगा फल्ली हो, Moringa जिसे कहा जाता है, ये सब नौ सौ रुपए किलो फल्ली बिक रही है। दोस्तों, आप खुद, मैं अभी आपको एंड के अंदर मैं कुछ आपको कीवर्ड्स बताऊंगा जो आपको सर्च करने हैं गूगल के ऊपर, और उन कीवर्ड्स के ऊपर जो वेबसाइट्स आपको मिलेंगी, जो रिटेल की भी है, थोक की भी है, जहां पे आपको लाइव ये भाव मिलेगा, आपको ये देखने को मिलेगा। इवन Dubai के अंदर भी आप अगर इसे चेक करोगे तो वहां पे भी आपको 15 AED, एक AED की कीमत नियर अबाउट 19.70 के समथिंग है, यानी उन्नीस रुपए सत्तर पैसे के समथिंग आज का दिन AED की कीमत India के अंदर है। तो आप ये सोचिए कि 15 AED उसकी कीमत क्या होगी। ये भाव Dubai, जिसे आप सबसे बड़ा एक्सपोर्ट मार्केट आप लोग मानते हो, ये भाव वहां पे भी है। लेकिन मेरा कंसर्न आज Dubai नहीं है, मेरा कंसर्न आज बाकी के कंट्री नहीं है, मेरा कंसर्न आज एक है कि अगर आप लोगों के पास में सही में क्वालिटेड प्रोडक्ट्स हैं तो आप लोगों को यूरोपियन मार्केट के अंदर अपनी दस्तक देना शुरू करना चाहिए। दोस्तों, यूरोपियन मार्केट को जितना हम रिसर्च करते जा रहे हैं, जितना मार्केट के अंदर डेप्थ में जाते जा रहे हैं, उतना जो प्राइस है, हर प्रोडक्ट का प्राइस जो है वो एनहांस होके निकल रहा है। drumstick जैसी चीज अगर नौ सौ रुपए किलो वहां पे बिक रही है, आप सोच सकते हो कितना बड़ा मार्जिन जो है आपको मिल सकता है। लेकिन ये वही बात है कि ये मार्जिन सिर्फ सोचने से और बात करने से नहीं मिलेगा, इस मार्जिन के लिए प्रयास करने होंगे।
अथक प्रयास करने होंगे, आपको खुद को भी प्रिपेयर करना होगा। बहुत सारे लोग जब हम ऐसी कुछ नई चीजें लेके आते हैं, जब हम स्पाइसेज में लेके आए थे कि स्पाइसेज का भाव यूरोपियन मार्केट में क्या है, और ये हम नहीं कहते हैं, आज के दिन जो हमारे वेंडर्स हैं यूरोपियन मार्केट के अंदर जो ये मटेरियल मंगवा रहे हैं, ये वो लोग उस प्राइस के ऊपर वहां के मार्केट में सेल कर रहे हैं। स्पेशल यूनाइटेड किंगडम हो या फिर यूएसए का भी अगर आप पार्ट देखते हो दोस्तों, बहुत बड़ा प्राइस का डिफरेंस मिलता है। लेकिन उन लोगों को एक चीज की जरूरत होती है, वो है क्वालिटी, क्वालिटेड प्रोडक्ट उन लोगों को चाहिए। आज तक जितने <clears throat> हम लोगों ने कंसल्टिंग की है, जितने भी यूरोपियन बायर्स और उन लोगों के साथ में कंसल्टिंग किए हैं, उन लोगों का एक ही बोलना होता है कि सर यहां पे क्वालिटेड मटेरियल अगर पहुंचा दिया जाए तो यहां पे कोई दिक्कत नहीं है, लोग पैसा खर्च करते हैं। अभी थोड़े दिन पहले की बात है, मेरे ही एक नॉनेबल पर्सन थे जिन्होंने वहां पे जो फिलहाल यूके के अंदर हैं, उन्होंने जो अपना अमरूद आता है जिसे हम महाराष्ट्र में पेरू भी कहते हैं, उसकी वो स्टोरी बता रहे थे कि 800 रुपए किलो यहां पे पेरू मिलता है। वो अमरूद, वो पेरू जो हम यहां पे 20 रुपए किलो खाते हैं, वो 800 रुपए किलो अपने आप में अमेजिंग है ये चीजें। लेकिन ये चीजें ऐसे ही नहीं होगी। अगर इतना बड़ा मार्जिन चाहिए तो उसके लिए उस लेवल की मेहनत भी करनी होती है, उस लेवल की ब्रांडिंग हो, उस लेवल का स्ट्रक्चर हो, सारी चीजें, उस लेवल का आपका कम्युनिकेशन, उस लेवल की आपकी एक बिजनेस वैल्यू, ब्रांड वैल्यू, सारी चीजें एनहांस करनी पड़ती है, तब जाके आपको ये मार्जिन मिलता है। लेकिन दोस्तों आज मेरा एक छोटा सा क्वेश्चन आप लोगों से है। मेरा मानना है, मैंने इंडियन मंडी के भाव ड्रम स्टिक के, या आप जिसे सेवगा फल्ली हम कहते हैं, उसके जब मैं इंडियन मार्केट में भाव देख रहा हूं, मुझे वो ढाई हजार रुपए पर क्विंटल से लेके दस हजार रुपए पर क्विंटल तक दिखी है। ये अलग-अलग स्टेट के अलग-अलग मार्केट हैं, जहां पे मैं महाराष्ट्र में देख रहा हूं तो वहां पे ढाई हजार से लेके पांच हजार रुपए पर क्विंटल तक का माल होता है। केरला के अंदर ये मटेरियल ज्यादा महंगा है, वहां पे पांच हजार से लेके तेरह हजार रुपए पर क्विंटल तक का है। और जबकि हम बाकी गुजरात में देखते हैं तो गुजरात में ये सस्ता है, दो हजार से लेके चार हजार रुपए पर क्विंटल का ड्रम स्टिक, सहजन या सेवगा फल्ली, Moringa, आप इसे कुछ भी बोलिए, वो आपको मिल जाता है। तो जब इंडियन लेवल पे हम देख रहे हैं दोस्तों, तो मेरा आज ये क्वेश्चन है, बहुत सारे लोग आप में से बोलेंगे और सोचेंगे कि भैया ये जो आप नौ सौ रुपए किलो बता रहे हो ये रिटेल का भाव है, ये हमें कोई क्यों देगा।
एक्सेप्टेड। आज आपकी उतनी ब्रांड वैल्यू नहीं है, आपका बिजनेस स्ट्रक्चर नहीं है, आप ये सोचते हो कम्युनिकेशन पार्ट में हो, एक्स वाई जेड कोई भी फैक्टर हो, लेकिन आप ये चीज तो मानोगे कि अगर पचास रुपए किलो आपकी परचेजिंग प्राइस है तो क्या आप पचास रुपए किलो और मिला के सौ रुपए किलो तो भेज सकते हो? अगर सौ रुपए किलो भी माल बिकता है जो एक्चुअल में बिकता है, जो एक्सपोर्ट की प्राइस है, तो दोस्तों तो भी आपको कितना प्रॉफिट हो रहा है ये आज आप खुद सोच के देखिए। सिर्फ drumstick की बात नहीं है, drumstick के अलावा जितने भी प्रोडक्ट्स हैं आप किसी भी प्रोडक्ट को कंपेयर करके देखिएगा। मैं अभी एंड के अंदर आपको वेबसाइटें बताऊंगा जहां पे आप ओपन कंपेयर कर सकते हो। मैं कोई चमत्कार नहीं दिखा रहा, मैं बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी के साथ में आप लोगों के साथ में ये शेयर करना चाहता हूं कि आप जब तक मेहनत नहीं करोगे, जब तक आप दूसरों पे डिपेंडेंट रहोगे, तब तक आपको वही प्राइस मिलेगी जो मिल रही है। इस प्राइस के लिए आपको खुद को बाहर निकलना पड़ेगा, आपको खुद को मेहनत करनी पड़ेगी इस प्राइस के लिए। अगर आपको ये प्राइजिंग चाहिए तो आपको खुद को अवेलेबल होना पड़ेगा हर प्लेटफॉर्म पे जहां पे आप हो सकते हो। मैं किसी से नहीं कह रहा कि आप मुझसे कोई सर्विस लो, ट्रेनिंग लो, कुछ भी नहीं, आप किसी से भी लो, लेकिन सब लेने के बाद में भी आपको एक चीज जरूर करनी पड़ेगी और वो है खुद पे भरोसा, और अपने बिजनेस को इंटरनेशनल लेवल पे ले जाने के लिए आपको अथक प्रयास करने पड़ेंगे, मेहनत करनी पड़ेगी। ये बिजनेस है, ये प्योर बिजनेस है, ये कोई करोड़पति बनाने का प्लेटफॉर्म नहीं है। जो लोग तुरंत करोड़पति बनने के चक्कर में इस बिजनेस में आते हैं वो तुरंत ही लॉस खा के इस बिजनेस से गायब हो जाते हैं, क्योंकि यहां पे बेवकूफ बनाने वाले भी बहुत बैठे हैं दोस्तों। इसलिए ही मैं स्टार्टिंग से दो ही चीजों पे हमेशा बात करता हूं कि खुद के नॉलेज को डेवलप कीजिए, इतना डेवलप कीजिए कि आप खुद अपने बेस के ऊपर, अपनी हिम्मत के बेस के ऊपर, अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस के बेस के ऊपर आप इंटरनेशनल मार्केट के अंदर अपने प्रोडक्ट को लेके जा सको, चाहे वो drumstick हो, चाहे फूड्स हो, चाहे स्पाइसेस हो, एक्स वाई जेड कोई भी प्रोडक्ट हो, कोई भी प्रोडक्ट एक्सपोर्ट किया जा सकता है। मिट्टी से लेके सोने तक सब कुछ बिकता है, लेकिन जरूरत है आपके नॉलेज की, जरूरत है आपके लिंक्स की, जरूरत है आपको खुद को मार्केट में निकलना पड़ेगा। अगर आप ये सोचोगे कि मुझे, मैं सिर्फ माल किसी को दे दूं और वो मुझे बेच के भाव दे दे, तो दोस्तों ये तो आप पक्का मानिए कि वो आपको वो प्रॉफिट कभी नहीं देगा जो आपका हो सकता है। आज अगर मैं drumstick की बात करता हूं दोस्तों, तो drumstick के साथ साथ में अगर आप देखते हो तो Moringa पाउडर हो, लीफ हो, इसके सीड्स हो, यानी ये प्रोडक्ट अपने आप में एक बहुत बड़ा प्रोडक्ट है जिसका हर प्रोडक्ट अपने आप में बिकता है, क्योंकि ये हेल्थ के लिए काम में आता है, केमिकल्स के लिए काम में आता है, पेट्रोल्स के काम में आता है और ऐसी बहुत सारी चीजें हैं, डिपार्टमेंट्स हैं जिनके अंदर ये प्रोडक्ट डायरेक्टली काम में आता है और इसलिए इसकी डिमांड जो है वो डे बाय डे इंक्रीज होती जा रही है। और इंडिया का जो drumstick है उसकी क्वालिटी बहुत बेहतर मानी जाती है, जबकि अगर हम इंडिया के अलावा अगर अदर कंट्रीज को देखते हैं जिनमें घाना है, फिलीपींस है, नाइजीरिया है, केनिया है, रवांडा है और कंबोडिया है, हैती है, ये भी कॉम्पिटिटर मार्केट माने जाते हैं कि drumstick, सहजन या फिर आप इसे अपना Moringa जिसे हम कहते हैं उसके लिए ये कंट्रीज भी कॉम्पिटिटर कंट्रीज मानी जाती है। लेकिन जो सबसे बेस्ट क्वालिटी मानी जाती है वो इंडिया का है। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं क्वालिटी मींस इंडिया। आप भरोसा कीजिए अपने प्रोडक्ट पे, आप भरोसा कीजिए खुद के ऊपर और उसी भरोसे के साथ में एक बार इंटरनेशनल मार्केट में अप्रोच करके देखिए। कोई डॉक्यूमेंट मत बनवाइए, कोई ट्रेनिंग मत लीजिए, कुछ भी मत कीजिए, सिर्फ सोशल मीडिया और बाकी के प्लेटफॉर्म के थ्रू खुद को एक बार तैयार कीजिए और एक बार इंटरनेशनल मार्केट में इन प्रोडक्ट्स के साथ में पूरे भरोसे के साथ में एक बार पिंच करके देखिए दोस्तों, आपको जो रिजल्ट मिलेगा उस रिजल्ट के बाद में आप खुद को तैयार करके जाइए। जैसा हम जानते हैं drumstick Moringa ये फूड एंड एग्रीकल्चर का प्रोडक्ट होता है, इसलिए इसके भी जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो सिंपल है। आपको कोई भी एंटिटी आप चूज कर सकते हो, सॉपेक्ट के बेसिस पे, जीएसटी के बेसिस पे, या फिर आप कंपनी के बेसिस पे इसको शुरू कर सकते हो। उसके बाद में आपका iec हो गया, apeda की rcmc इसमें लगेगी और एमएसएमई आप इनिशिएटिव पर्पज से इसके लिए ले सकते हो। जो बेस्ट अगर मैं आपको मार्केट बताऊं इसके कि कहां कहां पे ये इंपोर्ट की जाती है, तो China, US, Germany, Canada, South Korea और यूरोपियन कंट्रीज। जो मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा यूरोपियन कंट्रीज, ये वो सारी कंट्रीज है दोस्तों जहां पे सबसे ज्यादा drumstick का इंपोर्ट किया जाता है और उसमें भी यूरोपियन कंट्रीज में drumstick को सबसे बेस्ट प्राइस मिलती है, यानी 9 से 10 पाउंड पर केजी तक की प्राइस मिलती है। एक पाउंड नब्बे रुपए का होता है आज के दिन। Dubai का भी भाव मैंने ऑलरेडी आपको बताया है। ऐसे ही अब आपको अगर प्राइस सर्च करना है, मैं आपको सिंपल सा तरीका बताता हूं। आप, मैं फिलहाल लाइव पे हूं इसलिए मैं आपको स्क्रीन शेयर नहीं कर सकता हूं, जो मैंने पहले के प्रोडक्ट्स पे आपको करके भी दिखाई है।
आपने सिर्फ आप नोट डाउन कर लीजिए। आगे के जितने भी लाइव होंगे दोस्तों, एक रिक्वेस्ट सभी से रहेगी कि आप लोग अपना एक नोटबुक और पेन लेके साथ में बैठा कीजिए, ताकि जो चीजें आपको इंपॉर्टेंट लगे, जो चीजें कंफ्यूजेबल हो, उनको आप नोट डाउन कीजिए, कमेंट कर दिया कीजिए, आपको 100% रिप्लाई मिलेगा। हमारी तरफ से आपको वो नॉलेज प्रोसेस किया जाएगा, क्योंकि हम मानते हैं कि भारत भाग्य विधाता तभी होगा जब आप लोग जागृत होंगे। भारत भाग्य विधाता तभी होगा जब आप लोग साथ में आएंगे और भारत को आगे लेके जाएंगे। आप लोगों को सिंपल और सिंपल सिर्फ गूगल ओपन करना है और गूगल ओपन करके आप लोगों को वहां पे टाइप करना है drumstick price in UK, drumstick price in Dubai, या जिस कंट्री में आपको करना है उसका सिर्फ प्राइसिंग का आप drumstick प्राइस और उसके आगे कंट्री का नाम आप लिख दीजिएगा। वहां पे जो वेबसाइटें आती हैं वो आपको वहां की रिटेल की प्राइजें बताएगी कि वहां पे क्या भाव के अंदर आपका प्रोडक्ट बिक रहा है। और जब उनको वो रिटेल के अंदर वो भाव मिल रहा है, मैं कह रहा हूं कि अगर वो नौ सौ रुपए छोड़िए दोस्तों, अगर आपका प्रोडक्ट डेढ़ सौ रुपए किलो में भी जा रहा है तो हमें नुकसान कहां पे है। अगर सौ रुपए किलो भी जा रहा है, लॉजिस्टिक पार्ट छोड़ दीजिए, लॉजिस्टिक अलग है, मैं सिर्फ आपके प्रॉफिट मार्जिन की बात कर रहा हूं कि अगर सौ रुपए अस्सी रुपए किलो भी आप बेच रहे हो तो आपको नुकसान कहां पे है। डायरेक्टली एक बल्क क्वांटिटी आपकी एक्सपोर्ट होती है, लेकिन जैसा मैंने कहा इसके लिए आपको खुद पे भरोसा करना होगा, इसके लिए आपको खुद को तैयार करना होगा, इसके लिए आपको अपनी सोच को बदलना होगा। जो ये सोचते हैं कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट में कुछ नहीं रखा, आप जो कोई भी एक्सपोर्टर होगा जिसने एक्सपोर्ट किया है, एक बार उससे पूछ के देखिए कि क्या वो डोमेस्टिक में काम करेगा। वो बोलेगा मुझे डोमेस्टिक में काम करना ही नहीं है, क्योंकि एक्सपोर्ट एक वॉल्यूम का बिजनेस है। एक्सपोर्ट जहां पे बीस हजार किलो मटेरियल आप अगर लोकल में बेचते हो तो आप एक बहुत बड़े ट्रेडर माने जाते हो। यहां पे बीस हजार किलो मटेरियल सिर्फ एक कंटेनर का पार्ट होता है। इसीलिए मैं आप लोगों से हर वीडियो में रिक्वेस्ट करता हूं, खुद को जागृत कीजिए, अपने आसपास के लोगों को जागृत कीजिए। अगर आप एक्सपोर्ट नहीं कर सकते तो किसी और को सपोर्ट कीजिए। आप पढ़े लिखे हो, अगर आप नहीं करना चाहते तो किसी और की मदद कीजिए, लोगों को जागृत कीजिए, क्योंकि ये काम देश के लिए है दोस्तों। यूरोपियन मार्केट में आपका कोई भी प्रोडक्ट हो, आप यूरोपियन मार्केट के अंदर एक बार सेंध जरूर लगा के देखिए। यूरोपियन मार्केट सच में आपको मैं बोल रहा हूं जन्नत है, स्वर्ग है एक्सपोर्ट के बिजनेस के लिए। लेकिन उन्हें सिर्फ क्वालिटेड प्रोडक्ट चाहिए, वो क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज नहीं करते हैं। स्पेशली अगर आपके पास में ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स हो तो आप बेझिझक यूरोपियन मार्केट में जाइए, आपको वहां पे हंड्रेड परसेंट ओपनिंग मिलेगी।
हंड्रेड परसेंट आपको बायर मिलेगा, लेकिन उसके लिए प्रयास आपको करना पड़ेगा, उसके लिए खुद को रीजनरेट आपको करना पड़ेगा, आपको लर्निंग पार्ट पे जोर देना पड़ेगा, अपने प्रोडक्ट के ऊपर कमांड बनानी पड़ेगी। दोस्तों एक बहुत अच्छी चीज जो हम लोगों ने बचपन में एक स्टोरी सुनी थी, एक कौवा प्यासा था, जंगल में घूम रहा था, ये आप सभी लोगों को पता है। उसे जब पानी पीना था तो उसने कंकर डाले, पानी ऊपर आ गया। बस आज आपको भी वही कंकर डालने हैं, आपको अपने नॉलेज का कंकर डालना है, आपको सेल्फ कॉन्फिडेंस का कंकर डालना है, कम्युनिकेशन का कंकर डालना है। आपको ये जब कंकर डालोगे तो सफलता अपने आप आपके पास में ऊपर आती जाएगी इंटरनेशनल व्यापार के अंदर। दोस्तों भारत भाग्य विधाता, इन तीन शब्दों को अपने दिमाग में छाप के एक बार मार्केट में निकलिए, एक बार जीवन में प्रयास जरूर करके देखिए। आज जो ये भाव मैं आपको बता रहा हूं नौ सौ रुपए केजी, ये कोई मैं आंकड़े नहीं दिखा रहा हूं, मैंने आप पे छोड़ दिया है, आप खुद सर्च कीजिए, आपको खुद को ये भाव दिखेगा। खुद पे भरोसा कीजिए, मुझ पे मत कीजिए। मैं कह भी नहीं रहा किसी कि मुझे पे भरोसा करो, मैं सिंपल सी चीज कह रहा हूं, खुद पे भरोसा करो, खुद सर्च करो। अगर आपको लगता है कि ये प्राइस मिल रही है तो उसके बाद में इंटरनेशनल मार्केट में जाइए। दोस्तों आज के लाइव को हम यहीं पे खत्म करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए, जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब हर दिन लाइव होगा यहाँ पे, हर प्रोडक्ट का लाइव यहाँ पे होगा, हर प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको जानकारी देते जाऊंगा, तो क्योंकि मेरा उद्देश्य सिंपल सा एक है, भारत भाग्य विधाता, और उसके लिए जो प्रयास करने पड़ेंगे मैं और मेरी टीम हमेशा करेंगे, क्योंकि देश सर्वोपरि है, देश सबसे आगे है और हम उसी देश के वासी हैं। जय हिंद, जय भारत।